केंदर में इंडिये की सरकार आने के बाद से भारत का व्यापार घाटा लगातार बढ़ा है व्यापार घाटा तब होता है जब निर्यात के मुकाबले आयात ज्यादा हो 2014 से लेकर अब तत भारत का निर्यात तो बढ़ा है मगर आयात उससे भी ज्यादा तेजी से बढ़ा है दूसरे देशों से व्यापार के दौरान आयात और निर्यात के बीच के फर्क को Treat Balance कहा जाता है लेकिन अगर आयात ज्यादा हो और निर्यात कम हो तो उसे व्यापार घटा कहा जाता है यानि अगर हमने 100 रुपे का निर्यात किया और 150 रुपे का आयात किया तो हमारा व्यापार घटा 50 रुपे का होगा जब तक आयात के मुकाबले निर्यात नहीं बढ़ेगा तब तक हम व्यापारी क्रूप से इंडिपेंडन नहीं कहलाएंगे साल 2014-15 में हमारा व्यापार गाटा 137.7 billion डॉलर पर था जो साल 2015-16 में कम होकर 118.7 billion डॉलर पर आ गया साल 2016-17 में इसमें और कमी आई और ये 108.5 billion डॉलर तक आ गया लेकिन साल 2017-18 में इसमें जबरदस बढ़ोत्री हुई और व्यापार गाटा 162.1 billion डॉलर पर पहुँच गया 2018-19 में ये रिकॉर्ड 116.6 billion डॉलर तक जा पहुँचा हाली में सरकार ने लोगसभा में ऐसे कई देशों की लिस्ट रखी जिनसे हमारा व्यापार पहले फायदे में था जो अब घाटे में बदल गया है यानि इन देशों को हमारा निर्यात कम हुआ है और आयात बढ़ गया है मसलन होंग कोंग के साथ हमारा व्यापार 2016-17 में 5843 million डॉलर के फायदे में था जो 2018-19 में 4985 million डॉलर के घाटे में बदल गया मेक्सिको के साथ 2016-17 में हमारा व्यापार 516.47 million डॉलर के फायदे में था जो 2018-19 में 1735.46 million डॉलर के घाटे में चला गया वेतनाम के साथ हमारा व्यापार 3446 मिलियन डॉलर के फायदे में था जो अब 684.86 मिलियन डॉलर के घाटे में है इस लिस्ट में कई ऐसे देश भी हैं जिन के साथ हमारा व्यापार घाटा पहले के मुकाबले बढ़ा है बढ़ते वियापार घाटे का ही नतीजा है कि करिंट अकाउंट घाटा भी इन 5 साल में तेजी से बढ़ा है जो साल 2014 में धाई बिलियन डॉलर पर था अब 5 साल बाद ये तीन गुना से भी ज्यादा यानि 15 बिलियन डॉलर पार कर चुका है करण साफ है कि इन 5 साल में आयाद का निर्याद के मुकाबले दुगनी तेजी से बढ़ा है तो आयाद 4.2 प्रतिशत की CAGR से बढ़ा है आयाद पर निर्भरता कम करने के लिए केंद्र सरकार ने अपने पिछले कारेकाल में एक हाई लेवल टास्क फोर्स का भी गठन किया था पर बजाए इसके व्यापार घाटा वितवर्ष 2019 में रिकॉर्ड स्टर पर पहुंच गया मेक इन इंडिया जैसी मुही में भी निर्यात को बढ़ाने में काम्याब नहीं हो पाई है इसरारे मशेक गो नियूज